कि कि इस तो ऊब्जल पठल और आप देख चरह रहे हैं पठल फार्मा ओडूब आज हम बात करेंगे ब्याच की फसल के बारे में ऑजी खेतीं कुन कynen सी बीमारी आती है किस समय बीमारी आ ती ब्याज की फसल के अंदर पीला-पन जले भी रोक और कुछ महू किट और सुंडिया लग जाती है यह किस कारण से लगती है इनका इलाज और इनके बारे में सारी जानकर्या देने के हम आपको कोशिस करेंगे आज हम साम को अपने प्याज की फसल को देखने के लिए आए खेट का निरिक्चन कर रहे है इसके अंदर हमें कुछ पीलापन दिखाई दे रहा है प्याज की फसल के अंदर पीलापन मुख्यता कुछ कारणों से हो सकता है इसके अंदर यह पिलापन है यह पोशक तत्यों की क कारण भी हो सकता है इस पिलापन को हम दूर करने के लिए प्रासाइनिक दवाईयों का इस तरह भी किया जा सकता है उसके द्वारा भी पिलापन को दूर किया जा सकता है इस समय हमारी प्याज की फसल लगबग दो महीने की हो चुकी है इसके अंदर फिलाल बहुत थ्रिप्स क करकोब देखने को मिल रहा है जिसके कारण इसकी लिप पर आप देख सकते हो कि धब्बे बन चुके जो कि रस चुसक कीडों के रस चुसने के कारण इसमें पिलापन आ रहा है इसको दूर करने के लिए अपने वीडियो में सारी दवाई बताएंगे कि इसमें हमने कौन सा स्प्रिक क्या है और इसके अंदर फिला आल आप देखोगे कि इसके अंदर इसकी पत्तियों के अंदर सुन्डियों का भी प्रकॉप हो गया है वह आपको मैं दिखाने की कोशिश करूआं आप देख सकते ह नहीं जहीं हऊ दोषिक है किसान मीतरों कि अन्दर आप देख सकते हो है यह देखिए दोस्तों मैं आपको यह बताने कि कोशिश कर रहा हूं आप देख सकते हो यह परैसलिद के अंदर पुरी तरह घुझ गया है और इसके कंट्रोल के लिए भी हमें इन सेक्रिस साइड का उप्योग करना पड़ेगा इस ली को अंदर की ली को मारने के लिए खत्म करने के लिए हमें इमाम 18 बिंजोइट का उप्योग करना पड़ेगा जिसका डोज हम 50 ग्राम बिगा के इसाफ से देंगे इसका डोज और इसका पूरा इमेज आपको हम दिखा देंगे देख सकते हो दोस्तों इल्ली का प्रकॉप प्याज में इस समय दिखाई दे रहा है आप देख सकते हो किसान मित्रो यह इस पकार इसके अंदर प्याज की पत्तियों के अंदर इल्ली मुझूद है अब देख सकते हो अब इसके बार इसकी फसल के अंदर हमें कौन सा डोज देना है सारी बीमारिया हम देख चुके इसके अंदर पिलापन भी है त्रिप्स भी है और सुन्डियों का भी प्रकॉप है इसके लिए दोस्तों हम इसके अंदर कुछ चाल की भी कमी है प्याज में हमारे थोड़ी चाल भी रुकी हुए इसके लिए चाल को हम बढ़ाने के लिए इसमें हम क्रिसी रसायन का जो पोश्रक सुपर आता है वो देंगे जिसका डोज 50 ml बिगा देंगे और इसमें हम थ्रिप्स के लिए और कुछ महुप पतंगे कीटो के लिए इसमें हम बायर का सुलोमन आता है वो देंगे उसका डोज भी हम 50 ml बिगा देंगे और यह जो आप सुंडिया देखिए अभी हमने बताई इन सुंडियों के को नष्ट करने के लिए हम इमामेट्रिन बेंजोइड देंगे जिसका डोज हम 50 ग्राम बिगा देंगे और इसके अंदर जो पीलापन है और जो फंगस ड्रस चूसक कीडों के कारण जो फंगस बन गही है इसको दूर करने के लिए हम बी ए सब का मेरी वान देंगे जिसका डोज हम 40 ml प्रती बिगा के इसाथ से दें उचित लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बनाएवे वीडियो को अब देख रहे हैं से लाइक कीजिए और दूसरे किसान मित्रों को सेर कीजिए ताकि यह जानकारी दूसरे किसान मित्रों तक भी पहुंच सके